गुड मॉर्निंग स्टूडेंट मैं doctor Jitendra Singh Rao assistant professor समाजशास्त्र, वीरबाला कालीबाई राज की कन्या महाविद्यालय डूंगरपुर। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे बीए पार्ट थर्ड अर्थात बीए थर्ड ईयर के पेपर फ़र्स्ट में मैक्स वेबर के सामाजिक क्रिया सिद्धांत के अंतर्गत, जो कल हमने जिस पर चर्चा की थी, सामाजिक क्रिया का अर्थ क्या होता है, किस तरह से सामाजिक क्रिया का जो विमर्श है वो मैक्स वेबर ने रखा। आज जो मैक्स वेबर ने हमें सामाजिक क्रिया की जो कसौटियाँ या विशेषताएँ बताई है कि कौन कौन सी जो क्रियाएँ हैं वो सामाजिक क्रिया के अंतर्गत हम रख सकते हैं, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो मैक्स वेबर ने जो कसौटियाँ रखी है वह उनका जो मूल उद्देश्य था कि वो व्यक्तिगत क्रिया या जो गैर सामाजिक क्रिया है उनके लिए उन्होंने या इस उद्देश्य से उन्होंने जो सामा कुछ कसौटियाँ निर्धारित की है और उन्होंने ये सुझाव भी दिया है कि सामाजिक क्रिया कहने के लिए हमें क्रिया को एक बार कसौटियों के ऊपर कस लेना चाहिए कि कौन सी जो क्रिया है वो सामाजिक क्रियाओं के अंतर्गत आएगी या कौन सी क्रिया सामाजिक क्रियाओं के अंतर्गत नहीं आएगी, वो व्यक्तिगत क्रियाएँ होगी या फिर गैर सामाजिक क्रियाएँ होगी। अब हम एक एक करके चारों कसौटियों के ऊपर चर्चा करते हैं। तो मैक्स वेबर ने सबसे पहली जो कसौटी दी है वह कहते हैं कि सामाजिक क्रिया दूसरे व्यक्तियों के भूतकाल, वर्तमान एवं भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित हो सकती है। बच्चों, यहाँ एक चीज़ ध्यान रखने की आवश्यकता है कि जो सामाजिक क्रिया है वह भूतकाल, वर्तमान काल और भावी अर्थात भविष्य के व्यवहार तीनों से ही प्रभावित हो सकती है। आमतौर पर जब भी सामाजिक क्रिया की हम बात करते हैं या चर्चा करते हैं तो हमें लगता है कि हम जो वर्तमान में क्रिया कर रहे हैं वही सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आती है, लेकिन मैक्स वेबर इसके बारे में अलग विचार प्रस्तुत करते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्रिया की कसौटियों के बारे में चर्चा की है। तो जो सामाजिक क्रिया है वो व्यक्तियों के, चाहे वो आपका परिचित हो या अपरिचित व्यक्ति हो, भूतकाल, वर्तमान और उसके भावी व्यवहार से प्रभावित हो सकती है। अब इसके अंदर हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं कि यदि कोई व्यक्ति है जिसका किसी व्यक्ति की पिछली दुश्मनी लेने के लिए उसके ऊपर आक्रमण करता है तो वह सामाजिक क्रिया होगी। क्यों? क्योंकि उसका जो भूतकाल में जो व्यवहार था वह कहाँ तब्दील हुआ? दुश्मनी के रूप में तब्दील हुआ और वह बदला लेने की भावना से क्या करता है, उसके ऊपर आक्रमण करता है। अब एक दूसरा उदाहरण लेते हैं कि क्लास में एक प्रोफेसर लेक्चर दे रहा है, साथ में नोट्स लेना भी एक सामाजिक क्रिया है, क्योंकि नोट्स लेना या नोट्स देना या जो लेक्चर लेना है, वह क्या है? क्रिया वर्तमान समय में जो प्रोफेसर जो प्रतिक्रिया दे रहा है, उसका भविष्य में क्या आएगा? बच्चे परीक्षा की तैयारी करेंगे या प्रैक्टिकल एग्जाम की तैयारी करेंगे और उस परीक्षा की जो भावी क्रिया है परीक्षक के रूप में या परीक्षार्थी के रूप में वो क्या करेंगे? सफल होंगे। कुल मिलाकर जो भूतकाल, वर्तमान और भावी जो व्यवहार है वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आएगा। अब दूसरी जो कसौटी है उसके अंतर्गत मैक्स वेबर कहते हैं कि प्रत्येक प्रकार की क्रिया, यहाँ तक कि प्रत्येक प्रकार की बाह्य क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं कही जा सकती। बाह्य क्रिया असामाजिक है यदि वह पूर्णतया जड़ अथवा बेजानदार वस्तुओं द्वारा प्रभावित होती है। अब यहाँ जड़ और बेजानदार वस्तुओं की जब बात करते हैं तब यह है कि किसी तरह का जो धार्मिक व्यवहार है वह क्या होगा? अगर कोई अकेला व्यक्ति कर रहा है तो वो सामाजिक क्रिया नहीं है। जैसे हम देखते हैं कि हम मंदिर जाते हैं या गिरजाघर जाते हैं या मस्जिद जाते हैं, कहीं पे भी जहाँ भी हमारी धार्मिक आस्था है वहाँ व्यक्ति जाता है और वह स्वयं मूर्ति को जल चढ़ाता है या चादर चढ़ाता है या मोमबत्ती जलाता है और अकेले में बैठकर प्रार्थना, ध्यान या आराधना करता है। इस तरह की वह जो क्रिया है वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि वह किसी और अन्य के व्यवहार द्वारा प्रभावित नहीं है। अब केवल ईश्वर का ध्यान लगा के बैठना, आराधना करना, ये सब चीज़ें सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी। लेकिन यही क्रिया अगर कोई अन्य व्यक्ति, जैसे कोई ब्राह्मण मंत्र उच्चारण करके आपको मूर्ति को फल चढ़वाता है, फूल चढ़वाता है और और वह उन क्रियाओं को आपसे करवाता है, तब वह सामाजिक क्रिया या सोशल एक्शन के अंतर्गत आती है। आप समझ गए होंगे कि जब तक क्रिया जो है वह जड़ या बेजानदार वस्तुओं के साथ व्यक्ति करता है और अन्य का उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं रहता है, तब वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी, वह वैयक्तिक क्रिया के अंतर्गत आएगी। लेकिन जैसे ही कोई अन्य व्यक्ति उसमें इन्वॉल्व होता है और वह जब उनको मंत्रोच्चार के द्वारा या इंस्ट्रक्शंस के द्वारा जब फूल चढ़वाता है या पूजा अर्चना करवाता है, तो वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आती है। अब आप इसको एक अलग उदाहरण से और समझते हैं कि जो हमारे जब विवाह संपन्न होता है तो पंडित जी मंत्रोच्चार करते हैं, यज्ञ में आहुतियाँ दिलाते हैं, ये सब किसमें आएगी? सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आएगी।
कुल मिलाकर जब कभी अन्य व्यक्ति से प्रभावित कोई कार्य होगा तो वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आएगी। तीसरी जो कसौटी की बात करते हैं मैक्स वेबर, वह कहते हैं कि मानव प्राणियों का प्रत्येक प्रकार का संपर्क भी सामाजिक नहीं कहा जा सकता है। वह उसी सीमा तक सामाजिक कहा जाएगा जहाँ तक कर्ता का व्यवहार दूसरों के व्यवहार से अर्थपूर्ण ढंग से संबंधित हो। अर्थात जब तक दोनों में आपस में इंटरेक्शन नहीं होगा और उसमें अर्थ नहीं होगा, तब तक वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगा। अब हम इसको इस उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। माना कि आप बस में यात्रा करते हैं और बस में यात्रा करते वक्त किसी व्यक्ति का धक्का आप लग जाता है या एक सीट के लिए आप जिस सीट पे बैठे थे उस सीट के ऊपर कोई अन्य व्यक्ति आकर बैठ जाता है और आप उसे कुछ नहीं कहते हैं या अन्य व्यक्ति कोई कुछ नहीं कहता है, तो यह व्यवहार सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगा। लेकिन इसके विपरीत या इसके उलट जब आप उस व्यक्ति से अपने अधिकार की बात करेंगे, वो व्यक्ति मना करेगा, आपस में जब आपकी अंतःक्रिया होगी, आप झगड़ा करेंगे या डिस्कशन करेंगे, तब वह क्रिया सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आएगी। अर्थात हाथापाई हो जाए, आपस में गाली गलौज हो जाए, ये स्थिति भी हो सकती है और वो सामाजिक क्रिया के अंतर्गत ही आएगी। एक अन्य उदाहरण के माध्यम से और समझने का प्रयास करते हैं कि दो साइकिल सवार या दो मोटरसाइकिल वाले आपस में टकरा जाते हैं, दोनों खड़े होते हैं और आपस में एक दूसरे को बिना कुछ कहे चले जाते हैं। यह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगा। जब साइकिल सवार या मोटरसाइकिल सवार आपस में टकरा जाते हैं और टकराने के बाद एक दूसरे से संवाद करते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया करते हैं और हो सकता है हाथापाई करे, गाली गलौज करे या जिस भी तरह की वो क्रिया करे, वह व्यवहार सामाजिक क्रिया के अंतर्गत आता है। कुल मिलाकर सामाजिक क्रिया हम उसे ही कहेंगे कि जो व्यवहार को दूसरे के व्यवहार से संबंधित हो या दूसरे के व्यवहार के द्वारा प्रभावित हो। अब जो चौथी जो कसौटी और अंतिम कसौटी या विशेषताएँ मैक्स वेबर ने दी है, वो है कि सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया है को कहते हैं और न ही उस क्रिया को कहते हैं जो केवल दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित हो। अब यहाँ पर भी अलग तरह की बात है कि जब कभी कोई पूरा समूह एक तरह की क्रिया करता है तो हम उसे सामाजिक क्रिया कहेंगे या नहीं कहेंगे? तो मैक्स वेबर एकदम क्लियर है इस मामले में कि जब तक एक दूसरे को हम प्रभावित नहीं करेंगे तब तक वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगा, चाहे पूरा समूह ही एक तरह की क्रिया क्यों न करता हो।
अब आप देखिए कि जिस तरह से हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं कि सड़क पर अनेक व्यक्ति जा रहे हैं और अचानक से बारिश आ जाती है। बारिश आने पर सभी व्यक्ति अपना छाता खोलते हैं और छाता खोलने की जो प्रक्रिया है उसमें एक दूसरे से उनका कोई संबंध नहीं होता है। वो बारिश की वजह से एक प्राकृतिक घटना है जिसकी वजह से उन्होंने छाता खोला और अपने अपने रास्ते चल दिए। तो यह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि न ही किसी व्यक्ति ने इस व्यवहार के अन्य व्यक्ति की क्रिया को या व्यवहार को प्रभावित किया है। क्रिया तो वर्षा से संबंधित थी और उसके द्वारा ही प्रभावित थी। कुल मिलाकर जब तक हम किसी भी क्रिया को सामाजिक क्रिया नहीं कहेंगे, जब तक कि यह क्रिया दूसरों की क्रिया या क्रियाओं द्वारा अर्थपूर्ण ढंग से जो है प्रभावित नहीं रही हो। उदाहरण के लिए हम जो डिस्कस कर रहे हैं उसी तरह से क्रिया की जो कसौटी है चौथी, वह है कि कई समूह या अर्थात पूरा समूह भी अगर कोई क्रिया करता है तो भी वह सामाजिक क्रिया में नहीं आएगी जब तक कि एक दूसरे के व्यवहार से प्रभावित नहीं होती है। अर्थात एक जब क्रिया करता है तो दूसरा व्यक्ति की जो क्रिया है उससे प्रभावित नहीं होगी तो वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी। जो चार जो कसौटियाँ मैक्स वेबर ने बताई है उसे हमें ध्यान रखना है कि एक तो किसी भी जो पहली कसौटी वेबर ने बताई है कि सामाजिक क्रिया दूसरे जो व्यक्ति हैं या जो हमारे से परिचित हैं या अपरिचित हैं उनके भूतकाल, वर्तमान और भावी व्यवहार से प्रभावित हो सकती है। दूसरा, प्रत्येक प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होगी। तीसरा, जो वो कहते हैं कि प्रत्येक प्रकार का संपर्क भी सामाजिक नहीं होगा। अर्थात कुल मिलाकर जब तक जो क्रिया है वह दूसरे कर्ता के व्यवहार या दूसरे को अर्थपूर्ण ढंग से संबंधित नहीं होगी तब तक वह सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी। चौथा, वो कहते हैं कि जो सामाजिक क्रिया है वो पूरा समूह चाहे एक सी क्रिया कर ले, लेकिन वो भी सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं आएगी, क्योंकि वो समूह एक दूसरे को जब तक प्रभावित नहीं करेगा तब तक हम सामाजिक क्रिया के अंतर्गत उसको नहीं रख सकते हैं। तो ये मैक्स वेबर की सामाजिक जो क्रिया है उसकी कसौटियाँ या विशेषताएं हैं जिन्हें परीक्षा में आमतौर पर पूछा जाता है कि मैक्स वेबर ने जो सामाजिक क्रिया दी उसकी अर्थ और परिभाषा के साथ उसकी कसौटियों का वर्णन कीजिए, या जो छोटा क्वेश्चन है उसमें मैक्स वेबर की सामाजिक क्रिया की दो कसौटियाँ लिखिए। इस तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आप लोगों को जो प्रश्न है वो पूरी तरह से तैयार करना है दस नंबर के हिसाब से, ताकि जो परीक्षा के समय जो आवश्यक है वह आप प्रश्न का उत्तर दे पाएँ। आज के वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे। अगले वीडियो में हम मैक्स वेबर की जो सामाजिक क्रिया है उसके बारे, प्रकार के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।